नमस्कार दोस्तों, bio-LEARNING चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक सिंपल छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, वो क्या है, facilitated diffusion. ओके, तो दोस्तों facilitated diffusion क्या होता है? Passive movement of molecules through a concentrated gradient, यानी मॉलिक्यूल्स का पैसिवली मूवमेंट होता है एक कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के सहारे। अब यहाँ पे देख सकते हैं मॉलिक्यूल्स एक कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के सहारे पैसिवली मूव हो रहे हैं, यानी बिना कोई एटीपी के सहारे पैसिवली मूव हो रहे हैं, किसी भी एटीपी को यूज़ नहीं करते हैं, without any ATP expenditure they move passively. तो दोस्तों facilitated diffusion में मॉलिक्यूल्स एक कैरियर प्रोटीन या एक ट्रांसपोर्ट प्रोटीन के सहारे मूव होते हैं। ओके, एक कैरियर प्रोटीन के सहारे मॉलिक्यूल्स मूव होते हैं फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड या इनसाइड टू आउटसाइड। तो दोस्तों ये facilitated diffusion एक सिलेक्टिव प्रोसेस है, यानी चुनिंदा मॉलिक्यूल्स को ही ये अंदर या बाहर आने और जाने देता है। Okay, so facilitated diffusion is a selective process. Okay, यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट की तरह एक कैरियर प्रोटीन एक्ट कर रहा है। इस ग्रेडियंट के सहारे यानी इस ट्रांसपोर्ट प्रोटीन के सहारे, जिसे हम कैरियर प्रोटीन भी कहते हैं, इसके सहारे मॉलिक्यूल्स अंदर आते हैं या बाहर जाते हैं, और ये सिलेक्टिव प्रोसेस है, अच्छे से याद कीजिएगा। सो हम facilitated diffusion में ये कैरियर प्रोटीन्स देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों ये facilitated diffusion plants के सेल में हम किस प्रकार देख सकते हैं, देखिएगा यूनिपोर्ट, एंटीपोर्ट और सिम्पोर्ट के सहारे हम ये facilitated diffusion देख सकते हैं। देखिएगा यूनिपोर्ट में हम क्या देख सकते हैं, किसी भी सेल में मॉलिक्यूल सिंगल डायरेक्शन में मूवमेंट दिखाता है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में मॉलिक्यूल मूव होता है, इधर अंदर जाता है या एक ही डायरेक्शन में बाहर आता है। आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ए मॉलिक्यूल कैरियर प्रोटीन के सहारे अंदर जा रहा है, सिंगल डायरेक्शन में, एक ही डायरेक्शन में अंदर जा रहा है। ओके, यही है यूनिपोर्ट, यूनी मीन्स सिंगल, यानी आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ही डायरेक्शन में एक ही मॉलिक्यूल अपना मूवमेंट दिखा रहा है कैरियर प्रोटीन के सहारे। ओके, और एंटीपोर्ट में हम क्या देख सकते हैं दोस्तों, दो मॉलिक्यूल्स ऑपोजिटली मूवमेंट दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं, एक मॉलिक्यूल ए जो सेल के अंदर आ रहा है कैरियर प्रोटीन के सहारे, और एक मॉलिक्यूल बी जो सेल से बाहर जा रहा है। ओके, सो हम पर एंटी यानी ऑपोजिट मूवमेंट्स देख सकते हैं, सो इसे हम एंटीपोर्ट कहते हैं। ओके, यही है एंटीपोर्ट। और सिम्पोर्ट यहाँ पर देखिएगा, सिम्पोर्ट यानी two molecules cross the membrane in the same direction.
तो दोस्तों इस मेम्ब्रेन को यानी इस कैरियर प्रोटीन को एक ही साथ दो मॉलिक्यूल्स सेम डायरेक्शन में क्रॉस कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये मॉलिक्यूल ए और ये मॉलिक्यूल बी सेम डायरेक्शन में अपना मूवमेंट दिखा रहे हैं, ओके, और सेल में एंटर हो रहे हैं, ओके। यही है सिम्पोर्ट। आई होप आपको ये यूनिपोर्ट, एंटीपोर्ट, सिम्पोर्ट समझ आया होगा, ओके। यही है FACILITATED DIFFUSION के बारे में, ठीक है। सो यूनिपोर्ट यानी एक ही डायरेक्शन में एक ही मॉलिक्यूल मूव होना, एंटीपोर्ट यानी टू मॉलिक्यूल्स ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव होना, सो सिम्पोर्ट यानी टू मॉलिक्यूल्स सेम डायरेक्शन में कैरियर प्रोटीन को क्रॉस करते हैं। यही है FACILITATED DIFFUSION के बारे में, ओके।